हेलो गाइज, वेलकम टो इंग्लिस एजुकेशन, स्टूडेंट्स आज हम पढ़ने वाले हैं एक लास नाइट जोग्रफी के थर्ड चैप्टर के थर्ड पार्ट को तो यहाँ पर हमने इस चैप्टर से दो वीडियोज को पहले ही कंप्लीट कर लिया है अगर आपने वो सभी वीडियोज नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा वहाँ से आप उन सभी वीडियोज को देख सकते हैं चैप्टर अपना क्लियर कर सकते हैं तो आज हम जानेंगे लेक्स के बारे में तो आप कस्मीर वैली के बारे में जानते होंगे जो फेमस जल लेक है उसके बारे में भी आप जानते होंगे जो हाउस बोटे माप पर शिकारा है उन सब के बारे में भी जानते होंगे जो हजारों टूरिस्ट को हर साल अपनी तरफ आकरशित करती है अब ऐसी ही कुछ और टूरिस्ट इस्पोर्ट है उनके बारे में भी आप जानते होंगे वहाँ पर आपने इंजॉय भी किया होगा जैसे बाटिंग, स्वीमिंग या दूसरे वाटर गेम्स होते होंने इंजॉय किया होगा तो देखे पूछा गया है कि जैसे कि हम इमेजन कर सकते हैं श्री नगर में नैनी ताल में या दूसरे जो टूरिस्ट प्लेसे हैं वहाँ पर अगर लेक्स ना हो तो क्या वो इतनी ही अट्रक्टिव जगा होंगी जितने की वो आज है तो क्या कभी आपने ये कोसिस की है ये जानने की कोसिस की है कि किस तरह से जो लेक्स होती है वो उस टूरिस्ट प्लेस को ज़ादा अट्रक्टिव बनाती है अपार्ट प्रॉम अट्रक्टिव अफ टूरिस्ट लेक्स अर और और सो यूसफुल टूरिस्ट बिंग्स इन मैनी वेस्ट तो देखिए एक तरफ तो ये जो है टूरिस्ट को आकरशित करती हैं दूसरी तरफ जो लेक्स होती है वो हुमन के लिए बहुत जादा इंपोर् इंडिया में काफी सारी लेक्स हैं इस टिफर फ्रों इच अदर इन साइज और अधर केरेक्रेस्टिक तो देखिए यह साइज में यह दूसरी चीजों में दूसरे से अलग अलग होती हैं मुस्ट लेक्स आर प्रमानेंट सम कंटेंस वाटर अनली डूरिंग दारेनी सीजन तो जहां पर बात करें कि कुछ लेक्स ऐसी होती हैं जो परमानेंट होती हैं निके उनमें हमेशा पानी रहता है और कुछ लेक्स ऐसी भी होती हैं जो सीजनल होती हैं रेनी सीजन यानिके बरसात के दोरानी वहाँ पर पानी डेखने को मिलता है तो यसी तरह की कुछ लेक के यहां पर example दिये गए हैं जैसे की basin of island में जिस तरह की लेक होती है या semi-arid reason में होती है जो पूरे साल पानी उनमें नहीं रेखने को मिलता है तो कुछ लेक्स ऐसी भी होती है जो किसकी वज़े से बनती है glacier और ice heat के action की वज़े से बनती है यानिके melt होने की वज़े से बनती है while the others have been formed by wind, river action and human activities और कुछ लेक्स ऐसी भी होती है जो हवा से या फिर river के action से बनती है या फिर जो humans होते हैं उनके द्वारा बनाई जाती है तो यहाँ पर हम बात करेंगे a membrane river across a flood plain forms cut off that later developed into the ox bowl तो देखे ox bowl lake के बारे में हमने अपनी कुछ last वीडियो में भी जाना था तो यहाँ पर बताया गया है कि जो membrane rivers होती है वहाँ पर जो flood plain होता है वो cut off हो जाती है वो cut जाती है जिसकी वज़ा से ox bowl lake बनती है तो यहाँ पर हम देख लेते हैं जैसे कि यह river जा रही है यह इस तरह से cut off हो जाती है और यह जो इस तरह की जो formation होती है इसे ox bowl lake के नाम से जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर पानी जो है इस जगा पर इखटा हो जाता है तो यहाँ पर बताया गया है कि spits and bars from forms langoons तो पहले हम spits और bars के बारे में जाते हैं दो words यहाँ पर दिये गया है spits and bars तो यह दोनों चीज़े हमें समुद्र में देखने के लिए मिलती हैं तो यह जो दोनों चीज़े होती हैं समुद्र के water को एक तरफ divide कर देती हैं जो bars होते हैं वहाँ पर देखा जाते हैं कि समुद्र में रेत इखटा हो जाता है तो रेट के इखटा होने की वज़े से समुदर का कुछ पानी समुदर से कट जाता है तो यहां पर बताया गया है कि इस तरह से यह लेंगून्स की फॉर्म करती हैं कोस्टल एरियाज में तो यहां पर कुछ एक्जामपल दिये गए हैं जैसे कि चिलका लेक है पुलीकट लेक है, कोलेरू लेक है, लेक्स इन दा रीजन ओफ दा आइलेंड ड्रेनेज आर सम्टाइम सीजनल तो यहां पर यह भी बताया गया है कि जो आइलेंड रीजन है ना वहां पर कुछ लेक्स सीजनल भी होती है पुर एक्जामपल जैसे कि सांबर लेक है, जो राजिस्थान में पाई जाती है, विच इस साल्ट लेक जो एक शॉल्ट वाटर लेक है, इट्स वाटर इस यूज़्ट पर प्रोडूसिंग शॉल्ट तो इसका जो पानी होता है वो शॉल्ट को प्रोडूस करने में यूज किया जाता है, most of the fresh water lakes are in the Himalayan region, they are of glacial origin, तो यहां पर बताया गए कि कुछ लेक हैं, fresh water की, जो Himalayan region में पाई जाती हैं, और ये glacial origin से निकलती हैं, in the other words, अलग सब्दों में हम ये भी कह सकते हैं, they formed when glacier dug out of basin, तो ये कैसे form करती हैं, जब glacier dug out हो जाती हैं, और उसके बाद क्या होता है, which was later filled with snow melt, और फिर वो snow melt से fill हो जाती हैं, भर जाती हैं, तो वो एक lake बन जाती है, lake का रूप ले लेती है, आगे बताया गया है, जो वोलर लेक है, जमू एंड कस्मीर में, वो एक टेक्टोनिक एक्टिविटी का result है, It is the largest fresh water lake in India, और भारत में ये सबसे बड़ी fresh water lake है, यानिके उसका जो पानी है, वो बिलकुल fresh है, और वो इंडिया में सबसे बड़ी है, दडल लेक, भीम ताल, नैनी ताल, लोकता एंड बर्मा पानी are some other important fresh water lake, तो कुछ और important fresh water lake के याप पर नाम दिये गए हैं, जिने आप याद कर सकते हैं, Apart from natural lakes, the damming of the river for the generation of hydel power has also lead to formation of lakes such as Guru Gobind Sagar, जिसे हम भाकरा नागल प्रोजेक्ट के नाम से भी जानते हैं, तो देखें, यहाँ पर बताया गया है कि कुछ lakes जो हैं, produce की जाती हैं, बनाई जाती हैं, dam करके बनाई जाती हैं, क्या करने के लिए, हाइडल पावर को generate करने के लिए, तो यहाँ पर example भी दिया गया है, यहाँ पर नाम दिया गया है Guru Gobind Sagar, या फिर हम उसे भाकरा नागल प्रोजेक्ट के नाम से भी जान सकते हैं, Lakes are of great value to human being, तो देखिए, यहाँ पर जो lakes होती है, वो human being के लिए बहुत ज़्यादा important होती है, a lake help to regulate the flow of river, तो जो lake होती है, वो river के flow को भी regulate करती है, during heavy rainfall, जब ज़्यादा rainfall होता है, it prevents flooding and during the dry season, यह क्या करती है, dry season में भी help करती है, यहाँ पर water मिल जाता है, और जब flood आती है, तब यह flood को prevent करने का भी काम करती है, it helps to maintain and even flow of water, तो यह flow of water को maintain करके रखती है, lakes can also be used for developing hydel power, जैसके अभी हमने पूपर पढ़ा, कि जो lakes होती है, वहाँ पर हम hydel power को generate कर सकते हैं, they moderate the climate of the surrounding, maintain the aquatic ecosystem, enhance natural beauty, help develop tourism and provide recreation, तो यह जो सभी lakes होती है, इनकी वज़ा से जो वहाँ का climate होता है, वो काफी अच्छा बना रहता है, moderate बना के रखती हैं, उसके आसपास के वातवरन को, और यहाँ पर बताया गया है कि जो aquatic ecosystem होता है, उसे maintain करके रखती है, natural scene बनाती हैं, वहाँ पर natural beauty देती हैं, और यह tourism को भी develop करती हैं, और दूसरे recreation भी lakes की वज़ा से होती हैं, अब आगे पढ़ते हैं, role of the river in the economy, अब river का क्या मुख्य रोल है Indian economy में, तो देखिये river has been of fundamental importance throughout the human history, तो अब से नहीं human history की बात की जा रही है, तब से ही यह बहुत ज़्यादा important है, water from rivers is a basic natural resource, तो देखिये जो water है, river से जो मिलता है, वो natural resource उसे कहा गया है, essential for various human activities, और बहुत सी human activities हैं, उसमें उसे use किया जाता है, therefore the river bank have attracted shelter from innocent time, तो यही कारण हैं कि जो river banks है ना, वो human को अपनी तरफ attract करते हैं, इसलिए जो human है वहाँ पर shelter लेते हैं, these settlement have now become big cities, और यह जो छोटे-छोटे settlement थे ना, कि नदियों के किनारे पर लोग जाकर रहने लगते थे, अब यह इनोंने बड़ा, बड़े सहरों का रूप ले लिया है, make a list of cities in your state which are located on the bank of the river, तो यह पर कहा गया है कि आप एक list बना सकते हैं, ऐसे cities की जो की river bank पर situated है, using rivers for irrigation, navigation, hydropower generation is of special significance, particularly to a country like India, तो देखिए, इंडिया जैसे देश की बात की जा रही है, यहाँ पर river का use irrigation के लिए किया जाता है, navigation के लिए किया जाता है, पावर generate करने के लिए किया जाता है, तो इसलिए यह बहुत ज़्यादा important है, देखिए, where agriculture is the major source of livelihood in the majority of its population, तो इंडिया जैसे देश की बात यहाँ पर बताई जा रही है, कि जैसे इंडिया जैसे country है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा irrigation की, वहाँ बहुत ज़्यादा agriculture पर depend है, बहुत बड़ी संख्या में population, तो यहाँ पर river जो हैं बहुत important role play करती है, अब हम river pollution के बारे में जानेंगे, the growing domestic municipal industries and agricultural demands for water from rivers naturally affect the quality of water, तो दिखिए यह जो domestic use के लिए water की demand बढ़ती चली जारी है, industrial और agriculture use के लिए demand water की बढ़ती चली जारी है, इस से water की जो quality है ना, natural quality है वो effect होती है, as a result, more and more water is being drained out of the river, reducing their volume, जिसके कारण क्या होता है, जो river water है, वो बहुत ज्यादा use किया जा रहा है, जिससे कि जो river है, उसका volume reduce होता है, उसमें पानी की मात्रा कम हो रही है, on the other hand, a heavy load of untreated seaways and industrial effluents are emptied into the river, तो देखे क्या किया जा रहा है, यहां पर बताया जा रहा है कि दूसरी तरफ हम यह भी कह सकते हैं, कि यह जो load बढ़ता चला जा रहा है ना, river के उपर, कि water coat rate नहीं किया जाता है, ऐसे ही जो chemical industry से निकलते हैं, उन्हें ऐसे ही river में छोड़ दिया जाता है, तो इससे जो है बहुत जादा फर्क पड़ता है, इस अफेक्ट सूरी नोट ओनली दो क्वालिटी ओफ वाटर, बट ओल्सो दा सैल्फ क्लेंजिंग कैपसिटी ओफ दर रीवर, तो देखें, यहां पर बताया गए कि रीवर के अंदर सैल्फ क्लेंजिंग पावर होती है, तो यहां पर देखें, यह क्या एफेक्ट करता है, जब लगातार लगातार chemical जो हैं डीवर्स में छोड़े जाएंगे, तो यह केवल वाटर की क्वालिटी को ही अफेक्ट नहीं करेगा, बलकि उसकी जो साल्फ क्लेंजिंग कैपसिटी है रीवर की उसको भी अफेक्ट करता है, एक्जाम्पल के लिए बताया गया है, गिवन दा एडुकेट स्ट्रीम फ्लो, दगंगा वाटर इस अबर तू डिल्यूट एंड एसिमिलेट पॉल्यूशन लोड लोड विदिन 20 किलोमेटर ओफ लाज शिटी, तो देखें, यहां पर बताया गया है कि जो रीवर है ना, उसके अंदर ऐसी क्वालिटी होती है कि वो अपने वाटर को 20 किलोमेटर मतलब एक बड़ा सहर है, उससे निकलने के बाद 20 किलोमेटर चलने के बाद अपने आप से उससे साफ कर लेती है, लेकिन क्या हो रहा है, तो देखें, जादा सहरों के बढ़ जाने से, लब 20 किलोमेटर के उसको टाइम ही नहीं मिलता है, उससे पहले ही दूसरा सहर है, उससे पहले ही दूसरी इंडस्ट्री है, तो इसकी वज़े से क्या है, कि जो पॉल्यूशन है, वो बढ़ता चला जा रहा है, पॉल्यूशन का लेवल जो है, वो बढ़ता चला जा रहा है, concern over the rising pollution in our rivers lead to the launching of various action plans to clean the rivers तो मतलब इसी चीज को देखते हुए चिंता करते हुए government क्या करती है बहुत सारे program बहुत सारे plans को launch करती है जिससे की river को साफ रखा जा सके Have you heard about such action plans क्या आपने भी ऐसे किसी action plan के बारे में सुना है How does our health get affected by polluted river water और हम सोच सकते हैं कि यह जो polluted water होता है न यह किस तरह से हमारी health को effective करता है Think about life of human being without fresh water Arrange a debate in your debate on this topic in the class तो इस बताएगे कि imagine करो इस बारे में सोचो हो कि human being का जीवन कैसा होगा अगर पानी जो है वो साफ नहीं होगा fresh water उसे नहीं मिलेगा तो human being का जीवन कैसा हो जाएगा क्योंकि हम बहुत सारी चीजों के लिए fresh water पर depend करते हैं अगर हमें fresh water नहीं मिलेगा तो किस तरह का हमारा lifestyle होगा किस तरह की हमारी health होगी तो ये चीज़े जो है concern करने वाली हैं इससे हमें सोचना चाहिए और इस पर हमें debate भी अपनी class में कर सकते हैं तो इस सरा से chapter होता है आपका complete I hope chapter आपको समझ में आया होगा अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक like जरूर करें चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें और bell icon को press कर लें मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए बबाए